जय माता तारा। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बताया था कि कौन मंत्र देने का अधिकारी होता है और कौन नहीं, उम्मीद है आपको वो समझ आया होगा और आप सावधान रहेंगे। आज बात करते हैं उन मंत्रों की जिनके लिए किसी प्रकार की दीक्षा या उनका utkilan करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, जिन्हें कोई भी जप सकता है। उनमें कुछ मंत्र है ओम नमः शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा, ओम सूर्य देवाय नमः आदि। इनके जप के लिए भगवान शिव को गुरु मान के उनका पूजन करके मानसिक रूप से जप की आज्ञा ले सकते हैं और यथाशक्ति जप कर सकते हैं, क्योंकि भगवान शिव विश्व गुरु हैं और वही प्रथम गुरु हैं। उनसे आज्ञा लेना आवश्यक है। जप करने से पहले कुछ बातों का अवश्य ध्यान रखें कि जप नित्य होना चाहिए। जप निर्धारित संख्या से कम या ज़्यादा ना होवे। अगर जप संख्या एक बार बढ़ा दी तो फिर कभी कम ना होवे। जप का एक निश्चित समय होना चाहिए और उसी समय जप करना चाहिए। अशुद्धि की अवस्था में जप ना करें। जप से पहले प्राणायाम इत्यादि करके प्राण का शोधन अवश्य हो। किसी दिन यदि जप ना हो पाए तो क्षमा प्रार्थना करके प्रायश्चित करके तीन बार मंत्र का जप करें। मल मूत्र इत्यादि पहले ही कर लें ताकि जप के समय इनके द्वारा विघ्न या परेशानी ना हो। जप के समय ध्यान मंत्र के देवता और मंत्र पर ही रहे। जप करते समय ध्यान ना भटकने दें और ना ही किसी से बात करें या किसी की भी बात का उत्तर दें। यदि कोई विशेष अनुभव होता है तो उसे लिख के गुप्त रखें। जप के बाद देवता से क्षमा प्रार्थना करके उनको जप समर्पित करें। इन सब बातों का पालन करने के बाद ही आपको जप का फल मिलेगा और जप का फल भी आपको देवता निर्धारित समय पर ही देंगे। तो मार्ग में कितनी भी बाधाएं आए किंतु जप ना छोड़े और आस्था बनाए रखें, क्योंकि बिना आस्था के आप कितना भी जप करें आपको कभी फल नहीं मिलेगा। आशा करते हैं वीडियो में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं और यदि आप कोई टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो वो भी कमेंट में बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि अन्य लोगों की भी मदद हो पाए। चैनल पसंद आया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। जय माता तारा।